चलो त्रिकोणमितीय अनुपातों पर आधारित कुछ उदाहरण हल करते हैं। तो यहाँ पर मैं लेता हूँ एक समकोण त्रिभुज। तो ये आ गया हमारा एक समकोण त्रिभुज। इस त्रिभुज का जो आधार है वो मैं ले लेता हूँ, समझो मैं ले लेता हूँ यहाँ पर सात, और इस त्रिभुज की ऊंचाई मैं ले लेता हूँ समझो कि चार। तो ऐसी स्थिति में इस समकोण त्रिभुज का जो कर्ण है यानी कि ये वाली भुजा, ये क्या होगी? तो यहाँ पर हम जानना चाहते हैं कि कर्ण क्या होगा। चलो इस कर्ण को हम यहाँ ले लेते हैं के। तो हम जानना चाहते हैं यहाँ पे के कितना है। तो क्योंकि ये एक समकोण त्रिभुज है तो यहाँ पर हम पाइथागोरस के प्रमेय के द्वारा ये के का मान निकाल सकते हैं। तो पाइथागोरस के प्रमेय के द्वारा यहाँ पर के का जो वर्ग है वो बराबर होगा चार का वर्ग धन सात का वर्ग। तो के का वर्ग हमें मिलेगा यहाँ पे चार का वर्ग यानी कि सोलह धन सात का वर्ग यानी कि उनचास। तो के का वर्ग आ जाएगा सोलह धन उनचास जो हो जाएंगे पैंसठ। तो यहाँ के का वर्ग हमें मिल रहा है पैंसठ। अब अगर दोनों तरफ हम वर्गमूल ले लें तो हमें के का मान मिल जाएगा और के का मान हमें मिलेगा यहाँ पे वर्गमूल पैंसठ का। तो यहाँ आ गया ये वर्गमूल पैंसठ। हाँ, मैं याद दिला दूं कि वर्गमूल लेते वक्त हम धनात्मक और ऋणात्मक दोनों ही वर्गमूल लेते हैं, लेकिन क्योंकि के जो है वो यहाँ पर इस त्रिभुज की भुजा है और जो लंबाई है वो ऋणात्मक तो नहीं हो सकती, तो के हमें यहाँ मिल रहा है वर्गमूल पैंसठ का। अब अगर यहाँ पर इस त्रिभुज में मैं ये वाला कोण ले लेता हूँ, ये वाला कोण मैं ले लेता हूँ समझो कि थीटा, तो मैं जानना चाहता हूँ कि त्रिकोणमितीय अनुपात इस कोण के क्या होंगे, यानी कि मैं जानना चाहता हूँ कि साइन थीटा, कॉस थीटा और टेन थीटा क्या होगा। तो उसके लिए देख लेते हैं कि इस थीटा के सम्मुख और संलग्न भुजाएं कौन-कौन सी हैं। तो थीटा के सम्मुख भुजा है ये वाली, इसके सामने जो है यहाँ पर सात, तो ये सात है यहाँ पे थीटा के सम्मुख भुजा। और थीटा की जो संलग्न भुजा है, जो उसके पास वाली भुजा है, वो है ये वाली जो है यहाँ पर चार, तो ये चार है थीटा की संलग्न भुजा। अब जैसा कि हम जानते हैं कि इस कोण का जो साइन होगा वो कहलाता है साइन थीटा, जो होता है सम्मुख भुजा बटा कर्ण। तो मैं यहां लिखता हूं कि जो साइन थीटा है वो होता है सम्मुख भुजा बटा कर्ण। तो यहां पर थीटा की जो सम्मुख भुजा है वो है यहां पर ये सात, तो यहां आ जाएगा सात बटा कर्ण, कर्ण है यहां पर पैंसठ का वर्गमूल, तो यहां आ जाएगा वर्गमूल पैंसठ का। तो साइन थीटा हो गया सात बटा वर्गमूल पैंसठ का। और अब अगर मैं चाहूं कि यहां पर हर में वर्गमूल नहीं होना चाहिए तो यहां पे अंश और हर दोनों को ही मैं पैंसठ के वर्गमूल से गुणा कर देता हूं। तो यहां पे अंश को मैं गुणा कर देता हूं पैंसठ के वर्गमूल से, और यहां पर हर में भी इसे मैं गुणा कर देता हूं पैंसठ के वर्गमूल से। तो यहां पर ये गुणा करने पे हमें जो उत्तर मिलेगा वो होगा सात गुणा पैंसठ का वर्गमूल, तो यहाँ आ गया सात गुणा पैंसठ का वर्गमूल, और हर में हमारे पास आ जाएगा पैंसठ का वर्गमूल गुणा पैंसठ का वर्गमूल जो होगा पैंसठ। अब अगर हम इस कोण का कोसाइन निकालना चाहें तो वो कहलाएगा कॉस थीटा, और कॉस थीटा होता है संलग्न भुजा बटा कर्ण। तो मैं यहाँ लिखता हूं कि जो कॉस थीटा है वो होगा संलग्न भुजा बटा कर्ण। तो यहाँ पर ये बराबर होगा थीटा के संलग्न भुजा जो है यहाँ पर ये चार, तो यहाँ अंश में आ जाएगा चार और हर में आएगा कर्ण जो है यहाँ पे पैंसठ का वर्गमूल, तो यहाँ आ जाएगा वर्गमूल पैंसठ का। और यहाँ पर भी अगर मुझे हर में वर्गमूल नहीं चाहिए तो यहाँ पर भी अंश और हर दोनों को ही मैं पैंसठ के वर्गमूल से गुणा कर दूंगा। तो यहाँ पर मैं गुणा कर देता हूँ अंश और हर दोनों को ही पैंसठ के वर्गमूल से। तो यहाँ पर हमें कॉस थीटा बराबर मिलेगा, अंश में हमें मिलेगा यहाँ पर चार गुणा वर्गमूल पैंसठ का, तो अंश में आ गया चार गुणा पैंसठ का वर्गमूल बटा हर में यहाँ पर आ जाएगा पैंसठ का वर्गमूल गुणा पैंसठ का वर्गमूल जो होगा पैंसठ। और आखिर में अगर मैं जानना चाहूँ कि इस थीटा का टेंजेंट क्या होगा, वो कहलाता है टेन थीटा, और टेन थीटा होता है सम्मुख भुजा बटा संलग्न भुजा। तो मैं यहाँ लिखता हूँ कि टेन थीटा होता है सम्मुख भुजा बटा संलग्न भुजा। तो ये बराबर होगा यहाँ पे सम्मुख भुजा, थीटा के सम्मुख भुजा है यहाँ पर ये सात, तो यहाँ आ जाएगा सात बटा थीटा की जो संलग्न भुजा है वो है ये चार, तो यहाँ आ जाएगा चार, तो टेन थीटा हो जाएगा सात बटा चार। तो इस तरीके से हम समकोण त्रिभुज के त्रिकोणमितीय अनुपात साइन थीटा, कॉस थीटा और टेन थीटा निकाल सकते हैं। चलो अब साइन, कोसाइन और टेंजेंट के सूत्र याद रख के हम आगे बढ़ते हैं और एक और प्रश्न हल करते हैं। तो यहाँ पर मैं एक और समकोण त्रिभुज लेता हूँ। तो ये आ गया हमारा समकोण त्रिभुज, ये है यहाँ पे समकोण और इसके सम्मुख यहाँ पर यह है कर्ण। तो कर्ण यहाँ पर मैं ले लेता हूँ चार और ये वाली भुजा यहाँ पर मैं ले लेता हूँ दो और ये वाली भुजा होगी दो गुणा तीन का वर्गमूल। चलो पाइथागोरस के प्रमेय के द्वारा इसकी जांच कर लेते हैं। तो यहाँ पर इस भुजा का वर्ग धन इस भुजा का वर्ग बराबर होना चाहिए इस कर्ण के वर्ग के। तो चलो देखते हैं, दो का वर्ग धन दो गुणा तीन के वर्गमूल का वर्ग ये बराबर होना चाहिए इस कर्ण यानी कि चार के वर्ग के। तो दो का वर्ग होता है चार धन, यहाँ पे दो का वर्ग होगा चार, तीन के वर्गमूल का वर्ग होगा तीन, तो चार गुणा तीन हो जाएंगे बारह, तो ये होगा बारह और चार का वर्ग होता है सोलह। चार धन बारह यानी कि ये है सोलह और ये बराबर है बिल्कुल सोलह के, यानी कि ये बिल्कुल बिल्कुल सही है। चलो हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर जो ये वाला कोण है इस कोण को हम ले लेते हैं थीटा। लेकिन अगर तुम्हें तीस साठ नब्बे त्रिभुज याद है तो यहाँ पर तुम देख सकते हो कि इस थीटा के सम्मुख जो भुजा है वो दरअसल कर्ण की आधी है। और हम जानते हैं कि समकोण त्रिभुज में 30 डिग्री के सम्मुख वाली जो भुजा होती है वो कर्ण की आधी होती है। तो यहाँ पर ये वाला जो कोण है ये दरअसल है 30 डिग्री। अब इस समकोण त्रिभुज में ये कोण 30 डिग्री हो चुका है, तो ये वाला जो कोण है ये होगा 60 डिग्री। और 60 डिग्री के सम्मुख जो भुजा होती है वो 3 का वर्गमूल बटा 2 गुणा होती है कर्ण के। तो कर्ण है यहाँ पे 4, तो ये हो जाएगा 4 बटा 2, यहाँ आएगा 2 गुणा 3 का वर्गमूल, यानी कि ये है भुजा 60 डिग्री के सम्मुख। तो 30 60 90 त्रिभुज के बारे में तुम्हें दूसरे वीडियो में ज्यादा जानने मिलेगा। फिलहाल के लिए हम यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। चलो एक काम करते हैं, हम इस 30 डिग्री कोण के साइन, कोसाइन और टेंजेंट निकालते हैं। तो अब अगर हम इस 30 डिग्री कोण की बात कर रहे हैं तो इसके सम्मुख भुजा है ये, जिसकी लंबाई है 2। तो मैं यहां दर्शाता हूं कि 30 डिग्री के सम्मुख जो भुजा है वो है ये वाली, और 30 डिग्री के संलग्न जो भुजा है वो है ये वाली, जिसकी लंबाई है 2 गुणा 3 का वर्गमूल। तो 30 डिग्री के जो संलग्न भुजा है वो है ये वाली। तो चलो अब हम साइन 30 डिग्री, कॉस 30 डिग्री और टेन 30 डिग्री निकालने की कोशिश करते हैं। तो साइन 30 डिग्री बराबर होगा सम्मुख भुजा बटा कर्ण के। तो 30 डिग्री के सम्मुख भुजा है यहां पर ये 2, तो यहां आ जाएगा 2 बटा कर्ण, कर्ण है यहां पर 4, तो यहां आ जाएगा 4। तो साइन 30 डिग्री हो जाएगा 2 बटा 4, यानी कि ये होगा 1 बटा 2। तो साइन 30 डिग्री होता है 1 बटा 2। चलो कॉस 30 डिग्री निकालते हैं। तो कॉस 30 डिग्री होगा यहां बराबर संलग्न भुजा बटा कर्ण। 30 डिग्री के संलग्न भुजा है ये वाली, जो है यहाँ पे 2 गुणा 3 का वर्गमूल बटा कर्ण, कर्ण है यहाँ पर 4, तो यहाँ आ जाएगा 4। तो कॉस 30 डिग्री यहाँ बराबर हो जाएगा 3 का वर्गमूल बटा 2। चलो अब टेन 30 डिग्री निकालते हैं। तो यहाँ पर टेन 30 डिग्री बराबर होगा सम्मुख भुजा बटा संलग्न भुजा के। 30 डिग्री के सम्मुख भुजा है ये 2, तो यहाँ आ जाएगा 2 बटा संलग्न भुजा जो है यहाँ पर ये, तो यह है 2 गुणा 3 का वर्गमूल। तो यहाँ पर टेन 30 डिग्री बराबर हो जाएगा 1 बटा 3 का वर्गमूल। चलो अब एक काम करते हैं, 60 डिग्री के साइन, कोसाइन और टेंजेंट निकालते हैं। तो यहाँ पर ये त्रिभुज मैं दोबारा बना लेता हूं यहाँ पर। तो ये आ गया हमारा त्रिभुज। अब हम बात कर रहे हैं 60 डिग्री के, तो हमें अब 60 डिग्री के सम्मुख भुजा चाहिए होगी। तो 60 डिग्री के सम्मुख भुजा है ये वाली, तो 2 गुणा 3 का वर्गमूल 60 डिग्री के सम्मुख भुजा हो जाएगी। और 60 डिग्री के जो संलग्न भुजा है वो है ये वाली, तो दो हो जाएगी 60 डिग्री के संलग्न भुजा। चलो अब साइन 60 डिग्री निकालते हैं। तो यहाँ पर हम जानना चाहते हैं कि साइन 60 डिग्री क्या होगा। तो ये बराबर होगा समुख भुजा बटा कर्ण के। तो 60 डिग्री के समुख भुजा है ये दो गुणा तीन का वर्गमूल, तो यहाँ आ जाएगा दो गुणा तीन का वर्गमूल बटा कर्ण जो है यहाँ पे चार, तो यहाँ आ जाएगा चार। तो साइन 60 डिग्री यहाँ पे बराबर हो जाएगा तीन का वर्गमूल बटा दो। तो साइन 60 डिग्री होता है तीन का वर्गमूल बटा दो। चलो अब कॉस 60 डिग्री की बात करते हैं। तो यहाँ पर आ जाएगा कॉस 60 डिग्री और कॉस 60 डिग्री बराबर होगा संलग्न भुजा बटा कर्ण के। 60 डिग्री के संलग्न भुजा है ये जो है यहाँ पर दो बटा कर्ण, कर्ण है यहाँ पर चार। तो कॉस 60 डिग्री बराबर हो जाएगा दो बटा चार यानी कि एक बटा दो के। चलो आखिर में टेन साठ डिग्री भी निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर टेन साठ डिग्री बराबर होगा सम्मुख भुजा बटा संलग्न भुजा। 60 डिग्री के सम्मुख भुजा है ये जो है दो गुणा तीन का वर्गमूल बटा संलग्न भुजा जो है यहाँ पर दो। तो टेन साठ डिग्री यहाँ बराबर हो जाएगा तीन का वर्गमूल। तो टेन साठ डिग्री होता है तीन का वर्गमूल। तो हमने यहाँ पर इस 30 60 90 त्रिभुज के द्वारा sine 30 degree, cos 30 degree, tan 30 degree और साइन 60 डिग्री, कॉस 60 डिग्री और टेन 60 डिग्री निकाल लिए।